तो जैसा कि अभी फेस्टिवल सीज़न स्टार्ट हो चुका है तो फेस्टिवल सीज़न का मतलब है मिठाइयाँ। तो हम आज अपने किचन में बनाने वाले हैं बहुत ही सिंपल सी milk barfi peanuts के टेस्ट में।
हेलो एवरीवन, मैं नीलू स्वागत करती हूँ आप सबको अपने चैनल Nilu's Creativities में।
क्योंकि हम इस बर्फ़ी में peanuts का टेस्ट दे रहे हैं तो यहाँ पर मैंने एक Cup peanuts लिया है। हमें इसे बिल्कुल ड्राई रोस्ट कर लेना है अच्छे से, ताकि बिल्कुल आप लो हीट पे करें, ताकि इसका कलर भी चेंज नहीं हो और ये बहुत अच्छे से भुन जाए, इसमें थोड़ा सा भी कच्चापन नहीं रहे। आप इसी तरीके से किसी भी पेन में कपड़ों की हेल्प से करें। देख सकते हैं यहाँ मेरा peanuts भुन भी चुका है। जब ये भुन जाता है तो थोड़ा सा ये चटक जाता है। ये जब चटकने लगे तो आप समझ जाए कि अच्छे से भुन चुका है। देख सकते हैं ऑलमोस्ट सारे ही चटक चुके हैं। या फिर एक आप फिंगर पे लेके इस तरीके से अगर इसे छुड़ाएंगे तो इसका लेयर, इसका छिलका अच्छे से हट जाएगा। तो मतलब हमारा peanuts भुन चुका है। तब हम इसे ठंडा करके थोड़ा छील कर ले लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने छील कर ले लिया है एक तिहाई Cup peanuts. इसे मैं अच्छा सा पाउडर बना लूँगी। ये देख सकते हैं, ये मैंने इसे अच्छा सा पाउडर बना लिया, बट ये थोड़ा दरदरा है, ये पूरे तरीके से आटे के जैसा नहीं है, ये हल्का दरदरा है, तो हमें ऐसा ही चाहिए बर्फ़ी के लिए। दूसरी तरफ हमारा पैन भी गर्म हो चुका है। तो इस बर्फ़ी में मैं थोड़ा सा घी का टेस्ट रखने वाली हूँ, इसलिए मैं यहाँ दो चम्मच भरकर घी दूँगी, ताकि इस बर्फ़ी में घी का भी टेस्ट बिल्कुल बराबर रहे, अच्छा सा टेस्ट आए। वैसे आप चाहें तो इस बर्फ़ी को आप एक चम्मच घी से भी बना सकते हैं, अगर आपको घी का टेस्ट ज़्यादा नहीं रखना है तो। और इसके साथ ही मैं यहाँ पे एक Cup दूध ऐड कर रही हूँ। दूध को थोड़ा सा गर्म होने दे, फिर हम इसमें ऐड करेंगे दो Cup powder milk. Powder दूध आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, मैं यहाँ पे सुधा ब्रांड का यूज़ कर रही हूँ, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। और milk powder ऐड करने के बाद आप इसे कंटिन्यू चलाएं और एक ही तरफ से आप चलाएं ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़े। अगर थोड़े से लम्स पड़ भी जाएंगे तो आप इसी तरीके से कंटिन्यू चलाते रहेंगे तो सारे लम्स हट जाएंगे, बिल्कुल इक्वल हो जाएगा आपका। बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए, नहीं तो बर्फ़ी बिल्कुल परफेक्ट नहीं बनेगी। ये देख सकते हैं हमारे लम्स भी नहीं है इसमें। और ये चलाते हुए मुझे तीन से चार मिनट हो गया है और हमारा milk powder अच्छे से थोड़ा सा पक चुका है। बिल्कुल आप मीडियम टू लो फ्लेम पे करें, नहीं तो milk powder का कलर चेंज हो जाएगा और हमें कलर चेंज नहीं करना है। तो जब milk powder थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए तो मैंने इसमें ऐड किया एक तिहाई Cup चीनी। चीनी को ऐड करने के बाद हमें इसे सेवेंटी परसेंट और पकाना है। चीनी ऐड करने के बाद milk powder बिल्कुल पतली हो जाती है और हम इस चीनी के साथ जब milk powder को पकाएंगे तो ये बहुत अच्छे से पकेगा भी और ये बर्फ़ी में इसका टेस्ट भी अच्छा आएगा, क्योंकि milk powder में भी थोड़ा सा कच्चापन रहता है तो वो भी दूर हो जाएगा।
इस बर्फ़ी को आप कभी भी बना सकते हैं, ना ज़्यादा टाइम लगता है और ना ही ज़्यादा ingredients लगता है इसमें। कम मेहनत में बहुत ही अच्छी सी मिठाई रेडी हो जाती है। सामने रक्षाबंधन है, जन्माष्टमी है, अभी तो त्योहारों का सीज़न चल रहा है तो आप किसी भी पर्व में, किसी भी पूजा पाठ में इस रेसिपी को बना सकते हैं, भगवान का भोग भी लगा सकते हैं। तो milk powder को हमें यहाँ पर सेवेंटी परसेंट पका लेना है। जब ये सेवेंटी परसेंट गाढ़ा हो जाए, थर्टी परसेंट बाकी रहे, तब हम इसमें ऐड करेंगे peanuts पाउडर। जो हमने peanuts को पीसा है वो इसमें ऐड करके हमें इसे बिल्कुल जमने की कंसिस्टेंसी आने तक हमें इसे गाढ़ा करना है, क्योंकि आप जितना अच्छा इसे गाढ़ा करेंगे ये उतना अच्छा जमकर रेडी होगा और बहुत कम टाइम में जमकर रेडी होगा। क्योंकि ये जितना अच्छा जमेगा आप उतने अच्छे से इसे स्टोर करके रख के सात से आठ दिनों तक खा सकते हैं। मैंने इसे यहाँ पर peanuts फ्लेवर दिया, इसलिए मैंने मूंगफली का यूज़ किया है। आप अगर चाहे तो इस टाइम पे इसे इसमें मूंगफली को स्किप करके कोकोनट भी मिक्स कर सकते हैं, तो ये कोकोनट बर्फ़ी बन जाएगी। बनाने का प्रोसेस बिल्कुल सेम रहेगा, बस आप जिस टाइम पे हमने यहाँ पर मूंगफली का पाउडर ऐड किया, आप उस टाइम पे कोकोनट पाउडर ऐड कर दें। तो अब हमारा मिश्रण गाढ़ा हो चुका है, बट हम इसे एक मिनट और गाढ़ा कर लेंगे। हमें अगर बहुत जल्दी जमाना है तो इसे अच्छे से आपको गाढ़ा करना होगा। आप जितना अच्छा इसे गाढ़ा करेंगे ये उतना जल्दी और उतना परफेक्ट जमकर रेडी होगा। तो हमारा मिश्रण अब जमने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो हम इसे जमाने का बर्तन देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक टिफ़िन ही लिया है, इसे मैं घी से ग्रीस कर लूँगी और नीचे मैं थोड़ा सा गुलाब की पंखुड़ियों को बिल्कुल बारीक कट करके मैंने डाला है और थोड़ा सा मूंगफली डाला है। जो हमने मूंगफली को भुना था वो मैंने थोड़ा सा रख लिया था। फिर इसके ऊपर आप मिश्रण को डालते हुए एक चम्मच के पीछे इस तरीके से थोड़ा सा घी लगा लें और इससे चिकना करेंगे तो ये बहुत आराम से चिकना हो जाएगा। आप यहाँ चाहे तो ड्राई फ्रूट का भी यूज़ कर सकते हैं, बट क्योंकि ये peanuts बर्फ़ी है तो इसलिए मैंने इसे सिंपल डेकोरेट दिया है। इसे सेट करने के बाद आप तीन से चार घंटे के लिए बिल्कुल इसे ठंडी जगह पे जमने के लिए रख दें और जब ये अच्छे से जम जाए तब आप इसे फ्रिज में भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो चार घंटे बाद देख सकते हैं हमारे बर्फ़ बर्फ़ी बिल्कुल जमकर रेडी है। अब हम इसे पहले इस बर्तन से निकाल लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक थाली लिया है और इसे थोड़ा सा चाकू के हेल्प से आप किनारे इसके अलग कर लें और फिर इसे थोड़े से ज़ोर से आप जब पलटेंगे तो ये अच्छे से निकल जाएगा बिल्कुल। और देख सकते हैं क्योंकि हमने इसमें घी का थोड़ा सा ज़्यादा क्वान्टिटी यूज़ किया है तो इसकी घी की चमक भी इसके ऊपर आपको दिखेगी। तो आप घी अगर थोड़ी सी अच्छी मात्रा में यूज़ करेंगे तो आपकी बर्फ़ी में घी का भी स्वाद भी रहेगा और उसकी एक चमक भी रहती है। तो ये देख सकते हैं हमारी बर्फ़ी कितनी अच्छी जम कर रेडी हुई है और मैंने इसे यहाँ पे मोटा ही रखा है। आप चाहे तो इसे पतली भी बना सकते हैं। और मैंने यहाँ पे जितने ingredients का यूज़ किया है उसके आधे आप कम बनाना चाहते हैं तो हर ingredients को आप आधा आधा कर ले तो ये कम मात्रा में भी बन जाएगा। तो अब हम इसे कट कर लेते हैं। मैं यहाँ इसे लंबे ही कट कर रही हूँ, आप जैसा चाहे छोटे बड़े पतले मोटे कट कर सकते हैं।
मैं आपको इसे कट करके भी दिखाऊँगी कि ये कितने अच्छे से जमी है। तो ये देख सकते हैं हमारी बर्फ़ी कितनी सुंदर से जमकर रेडी है और इसके जो peanuts के कन है वो भी दिख रहे हैं। बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा बर्फ़ी बनी है, जमी भी है। तो गाइज ये थी मेरी आज की बर्फ़ी की रेसिपी। उम्मीद करूँगी कि आप लोगों को थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी आप लोगों के लिए यूजफुल हो। और ये यूजफुल होगा ही होगा, ये इतना सिंपल रेसिपी है। तो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you so much.